इतकाल में जो बारिश होती है वो आपकी पश्यमी विक्षोब के कारण होती है पश्यमी विक्षोब में होता क्या है यहां है आपका मेडिटेरेरिन सी जिसको हिंदी में कहते हैं भूमध्य सागर यहां से पवने जाती है इस डिरेक्शन में तौर्स इस डिरेक्शन और यहा तो शीत काल में जो वर्षा होती है वो आपकी पश्चिम से पूरव दिशा में घटती जाती है जबकि जो ग्रिश्म काल की जो वर्षा होती है वो पूरव से पश्चिम में घटती जाती है तो विंटर टाइम में या शीत काल में भारत में क्या होगा कि सूर्य हमारा दक्षि शीतकाल है अथात यहां पर इतना टैंप्रेशर रिसीब नहीं हो रहा है सूरे से तो इस कारण से यहां पर हमारी भारत की मुख्य भूमी है लैंड पर आपको हाई प्रैशर देखने को मिलेगा दो चीजे हैं, एक है cyclone और एक है Anticyclone cyclone के center में low pressure का center होता है और हमेशा वायू का जो दिशा होती है वो high pressure से low pressure की तरफ होती है तो जब cyclone होता है, साइकलो के center में चुकि लो pressure है इसलिए बाहर से अंदर की तरफ cyclone में वायू आ रही होती है वहीं अगर हम anti cyclone प्रति चक्रवात की अगर हम बात करते हैं तो उसके केंद्र में high pressure होता है और उसके बाहर low pressure होता है तो उसके केंद्र से 4 तरफ all direction में आपके wind flow होती है तो जो winter monsoon है जब भूमद्य सागर से जो पश्यमी विक्षोब है वो आएगा तो आपके कहां कहां वारिश करेगा राजिस्थान में हर्याना पंजाब और western UP तक आपको वारिश देखने को मिलेगी थोड़ी दिली में भी इसमें वारिश होती है राजिस्थान में पश्यमी विक्षोब से जो वारिश होती है उसको मावट कहते हैं तो हम बात कर रहे थे प्रतिचक्रवात की तो प्रतिचक्रवात में अगर यह वानिए इस लेंड पर अगर हाई प्रेशर है तो हाई प्रेशर से चारों दिशा में आपकी वायू का प्रवाह होगा और चुंकि भार भारत हमारा Northern Hemisphere में है तो यहां पर Coriolis Force किस तरीके से काम करेगा clockwise rotation अर्था घड़ी की सोईयों की दिशा में तो जब भारत की भूमी से पवने जाएंगी समुद्र पे तो उसमें rotation उत्पन होगा clockwise तो यहां पर जो rotation उत्पन होगा तो जो Bay of Bengal है समुद्र के ऊपर आपको ज जो आपका यह Coromandel Coast है यहां पर लेके आएंगे और यहां पर इसके कारण आपको November, December के आसपास बारिज देखने को मिलेगी और यही आपका North East मांसून होता है इसके बाद बात करेंगे हम Natural Disasters की प्राकृतिक आपदा तो 2004 में सुनामी आई थी भारत जो हिंद महासागर है व प्रभावेत हुआ था वारे अंडमान निकोबार का जो इंद्रा पॉइंट है यह सुनामी में डूब गया है इसी प्रकार से कई सारे साइकलों यहां पर जनरेट होते हैं भारत के आंद्रप्रदेश उड़ीशा अलग-अलग तटो पर उनका लेंड़ फॉल होता है जिसस आंद्रप्रदेश में फॉल हुआ था 2014 में विशाखा प्रत्नम उसका लैंड फॉल इंद फॉल वहुता है जब जो साइकलों है वह समुद्र में जनरेट होगा लेकिन उसकी जो टेंडेंसी होती है वह लेंड की ओर होती है टुवार senior जब वह स número 14 तो सबसे पहले जिस इस्थल भाग पर वो पहुंचेगा वो उसका लैंड फॉल एरिया हुगा तो हुड़ हुड़ जो साइक्लोन है इसका जो लैंड फॉल एरिया था वो था विशाखा पत्नम दोजा चौदे में था काफी इससे डैमेज हुआ था हाला कि 1979 में ही सेंटरल व नेशनल फ्लोड फॉर्कास्टिंग और वार्मिंग नेटवर्क की स्थापना की गए सेंटरल वाटर कमिशन के द्वारा जिसमें इसने 175 फ्लोड फॉर्कास्टिंग साइट्स बताई और इन 175 जहां पर बाढ़ आ सकती है वो उनके बारे में जहां बताया उनमेंसे 15 ऐसे थ सबसे ज्यादा बाढ़ उस वक्त देखने को मिली थी साथ ही इस डिपार्टमेंट के द्वारा इस और गनाइजिशन के द्वारा वो छे तरफी बताया जाता है कि जहां सबसे ज्यादा सूखा पड़ेगा तो इसको उसने लोकेट किया था जो मिडल इस्ट इंडिया है वह इतने ही एरिया में मोश्ली इसका लैंडफॉल मिलता है आपको जितने साइकलोंस इस्टर्ण कोष्ट पर देखने को मिलेंगे उतने वेस्टर्ण कोष्ट पर देखने को नहीं मिलते हैं इसका कारण आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे जब 2004 में हमारे सुनामी अपरेशन ने स्टार्ट कर दिया था नेक्ट बताया गया है इंडियन मेटरोजिकल डिपार्टमेंट है अथा भारतिया मौसम विभाग उसकी स्थापना 1875 में हुई थी और तब इसका जो हैड़कॉर्टर था वो कलकत्ता में रखा गया था अब इंडियन मेटरोजिकल ड नई दिल्ली में हिस्थी था सबसे पहले जब कोकात अंफल्गत में इसका अटाहलों सो बचतार में में हैड कवाटकॉर्टर उसके बाद शिंहां में उनने इस सो पांस में फिर पूणए में akhirशाय में भूकम की, तो भूकम के लिए भारत को हमारे पांच भागों में बाटा गया है, जोन 5, 4, 3, 2, 1, जोन 5 में भारत का लगबग 10.9% एरिया आता है, और यहां पर भूकम पाने की सबसे ज़्यादा संभावना होती है, इसलिए highest risk जोन होता है ये, पर इस छेतर में क्या-क्या छ सेंटर हिमालय, नॉर्थ और मिडल बिहार, नॉर्थ इस्ट इंडियन रीजन, और रण ओप कक्ष, यह सारे छेतर आपका जोन 5 में आता है, जहां पर सबसे ज़्यादा भूकम पाने की संभावना होती है, अगला है जोन 4, इसे कहते हैं high damage risk zone, यहां पर बहुत ज़्यादा damage देखने को मिलती है, और इसमें आपका कौन-कौन सा छेतर आता है, जो इंडो गंगेटिक बेसिन है, वो आएगा, दिल्ली, जम्मू कश्मीर, यह जोन 4 में आता है, महराष्टर, पटना एरिया, जो कोया नगर है महराष्ट में, उसका जो पटना एरिया है, वो भी जोन 4 में आता है, साथ ही हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, नौधर्न पार्ट ऑफ उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बेंगौल, और गुजरात का कुछ एरिया, और महराष्ट का कुछ भाग, जो पश्मी तटके किनारे है, और राजिस्थान का भाग, यह सारा एरिया आपका आ के लक्षदीप आइलेंड आते हैं, और यह moderate damage risk zone में आता है, और देखा जाए तो 30.4% area of the country, zone 3 में आती है, zone 2 में भारत का लगभग 41.4% area इसमें cover होता है, zone 2 में, इसमें क्यों कौन सार छेतर आएगा, zone 2 में आएगा, major parts of peninsular region, करनाटक प्लेटू, यह सारे इस छेतर में आते हैं, यह high seismic intensity वाला छेतर है, छेतर नहीं है, तो यहां पर इतना ज्यादा खतरा नहीं होता है, यह safe zone है, तो आप कह सकते हैं कि प्राइदीपी भारत पर सबसे ज्यादा safest zone है, और सबसे ज्यादा खतरा कहां होगा, जहां पर volcanic activity या जो आपकी tectonic theory है, वो काम कर रही है तो कहां पर काम करेगी, जो पूरा पहाड वाला region है, जहां पर यह हिमाले का निर्माड हुआ, हिमाले का जो तटी है, मतलब जो उसके जो पदी ये छेतर है, foot hills area, वहां सबसे ज्यादा खतरा है, और धीर धीर जैसे जैसे आप पैंस और इंडिया पर आएंगे, वहां पर उतना ही कम रिस्क होता चला जाएगा, अब नेक्स टेबल में दिया हुआ है, विबिन शहर और वो कौन-कौन से जोन में आते हैं, तो आप देख सकते हैं, भुज जोन 5 में आता है, हैदराबाद जोन 2 में, चिन्रही जोन 2 में, श्री नगर आपका जोन 5 में आता है, अब समबर के इस महीने में, MP में ये सिचुएशन आ गई है कि हर जगे आपको बार देखने को मिलेगी, तो रिसेंट डिकेट्स में, फ्रिक्वेंसी ओफ फ्लट्स उत्री भारत के मैदानों में बढ़ती जा रही है, इसका कारण क्या है, एक तो जलवाई परिवरतन उसका कि नदियों की जो गहराई है, वो कम होती जाती है, इसके कारण जब उसमें जल प्रवाह होता है, तो जल पूरी तली तक न जाकर वो चारों और उसका जो फैलाओ है, वो ज़्यादा हो जाता है, इसके कारण आसपास की छित्रों में बाढ़ आती है, तो इसके लिए हमें जो नदियां है, उनके गाद को हटाना चाहिए, उनके नदियों की भी सफाई करनी चाहिए, अगर हम अपने उत्तर प्रदेश की बात करते हैं, तो इसको तीन भागों में बाटा गया है, एक हाई फ्लूर्ड अफेक्टेड, दूसरा मीडियम फ्लूर्ड अफेक्टेड औ आपका 48% of UP area आपका cover होता है, और अगर हम बात करें कि UP का कौन सा भाग सबसे ज़्यादा बाड से प्रभावेत रहता है, तो जो पूर्भी भाग है UP का, वो आपका बाड से सबसे ज़्यादा प्रभावेत छेत्रफल होता है, अब इसके बाद हम बात करते हैं, सबसे पहले इनोंने बताया है black soil के बारे में काली मिट्टी, काली मिट्टी को रेगर के नाम से भी जाने जाता है, इसको चेर्नोजन भी बोलते हैं, या इसको कपास के लिए, चुकि इसमें कपास बहुत अच्छी तरीके से उत्पादन होती है, तो इसको कपासी मिट्टी बोलते हैं, और ये मुखे तक कहां पाई जाती है, महराष्ट, मध्यप्रदेश, करनाटक का कुछ भाग, आंधरप्रदेश, गुजरात, तमिल नाडू, तो इस प्रकार से ये टूटल 5.46 लाख किलो मीटर स्वेर चेत्रपल पर आपको काली मिर्दा का फैलाओ देखने को मिलता है, अब इस मृदा का निर्मार किस प्रकार से होता है, तो जो बैसाल्टिक लावा है, जो जमा हुआ है, पठार के रूप में, दक्कन का जो पठार है, उसमें जो बैसाल्टिक लावा है, उसके अपक्षय से रेगोर मृदा, अर्थात काली मृदा का निर्मार होता ह जो दक्कन पत का पठार है दक्कन के पठार का नौर्थ वेस्ट अथात जो उत्तरी पश्यमी भाग है वो आपका लावा फ्लो से मिलकर बना था है इसलिए आपको भोपाल के आसपास का जो एरिया है यहां पर काली मृदा देखने को मिलेगी इस मृदा में फॉस्फोरस आइरन चूना मैंगनीसियम कार्भोनेट पूटस यह सारे तक्त्रों बहुत जदा होते है और यह कोटन कल्टिवेशन के लिए अ कपास की व्लोम के लिए बहुत ज़धा फायदे-मंद होती है और यह मृद़ा क्ली टाइप की होती जब यह अे गीली होती है और गीली होने के पाद जब यह सूकती है तो इसमें धीरे-धीरे काफी स्वेयं दरारें पड़ जाती है तो यह अपने आप खुद की जुताई कर लेती है किसी किसान को जाकर जूतना नहीं पड़ता है किसी खेट को और इसी गुण के कारण जो यह ब्लैक सोयल है वो मौइस्चर रथात नमी को काफी ज़्यादा मात्रा में और काफी लंबे समय के लिए वो धारण कर सकती है उसको बचा के रख सकती है तो जो लावा के जो बैसाल्टिक लावा है उसके अपक्षय अपरदन के कारण इसका निर्मान होता है इसलिए इसको लावा सोयल भी बोलते है नेक्ट मृदा है आपकी लेटराइट सोयल यह लाल कलर की होती है इसमें आपको आइरन ओक्साइट की प्रचुरता मिलती है इस सोयल में नाइट्रोजन, लाइम, ह्यूमर्स, पोटास इन सब की कमी होती है लेकिन आइरन और एल्मोनियम इसमें बहुत ज़्यादा होता है यह आपको महराष्ट का जो दक्षुनी भाग है करनाटक, केरल, मिघाले यहाँ पर इसका फैलाव है बिसिकलिए उस जगह मिलती है जहाँ पर ज़्यादा वर्षा होती है इसकी अगर करशी उतपादक्ता की अगर हम बात करें तो इसमें बहुत कम उतपादक्ता होती है लेकिन इस सोयल में जो काजु की खेती होती है काजु के पेड़ इस सोयल में बहुत अच्छे से लगते हैं यहां पर काजू का उत्पादन होता है टैपीयो का एक प्लांट होता है फ्रूट फल होता है जिसको खाया जाता है सब्जी के रूप में अलग अलग विवन रूप में तो टैपीयो का और काजू इनके इसमें प्रोडक्शन किया जाता है तो जैसा कि मैंने बताया कि जहां ज जमी भी ज्यादा है और जब रेंफॉल नहीं हो रही होगी तो वहाँ पर आपको सूखे का सीजन देखने को मिलेगा तो ऐसे में जो आपकी जो स्वाइल है स्वाइल का ऊपरी लेयर वहाँ पर आपको आयरन और एल्मॉनियम के कंपाउंड वहाँ पर रह जाते हैं और अगर इसके चेत्रफल की बात करें तो इसके चेत्रफल पर फैली हुई है तो यह 1.26 लक किलो मेटर स्वाइट पर यह फैली हुई है mostly आपको यह केरला क्या जो मालावार कोश्ट है वहाँ पर वारिश ज्यादा होती है इसलिए आपको वहाँ देखने को मिलेगा है महाराश्ट में देखने को मिलेगा वेश बेंगौल मेगाले जहारखंड असम उडिसा आंध्रा करनाटका साउथ पार्ट ओफ महाराश्ट्रा इतना छेत्र में इसका विस्तार देखने को मिलता है नेक्स्ट बात करते हैं हम अलूवियल स्वाइल अर्थात जलोड म्रदा यह भारत की सबसे ज्यादा फर्टाइ का है नदियों के जल है कि माल्य के जो चैडिमेंट से उनको बहाकर लेके आती है और आपके उत्तरी मैदान थमान हैं उत्त परनेंगान लीज और सीपर आर्द्ट χ कितने लिकिर्शक्रीवार 10 community स्कैर अलूवियल स्वाइल उंrukt सार है और चुंकि यह सबसे ज्यादा हाइली प्रोडक्टिव लेंड है इसलिए यहां पर पॉपूलेशन भी सबसे ज्यादा होगी क्योंकि यहां पर देखिए नदियों जलका जलकी उपलब देता है और अग्री कल्चर आसानी से की जा सकती है तो प्राचीन काल से ही जो नि पॉपूलेशन है जो लेंड है वो इस पर आती है उस पर कवर करती है यह कहां कहां मिलेगी आपका पंजाब वाला छेत्र हो गया पंजाब से लेके पंजाब हर्याना यूपी बिहार और यहां से लेके असम यहां तक आ जाईए यह पूरा विस्तार है जलोड म्रदा का इस इसी के साथ साथ आपको जो ये पूर्वी तट है पूर्वी तट पे भी जलोड म्रदा देखने को मिलेगी और अगर यहां पर बात करें तो नर्मदा और तापी के पास भी कुछ छेत्रों में जलोड म्रदा का जमाव देखने को मिलता है नदियों के दुआरा जो जमाव होते हैं उसको बोलते हैं बांगर तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि जो एलुवियल सोयल है उसका एरिया ब्लेक सोयल से जादा है तो सबसे जादा आपके भारत में मिलेगी एलुवियल सोयल जलोड म्रदा उसके बाद काली म्रदा जो एलुवियल सोयल है उसम जो जल को धारण करने की छमता है वो बहुत कम होती है वहीं अगर हम काली ब्रदा की बात करें तो उसमें जल धारण करने की छमता अधिक होती है इसलिए वो लंबे समय तक नमी को बनाए रखती है यहां पर ऐसा देखने को नहीं मिलता है तो highly productive land है तो यहां पर आपका इत्यादी बहुत सारा जो agriculture production हो सकता है वो सारी चीजें इसमें होती है आलू चना मतर इत्यादी अग्री कल्चरल प्रोडक्स को उत्पादन इस लैंड में किया जाता है नेक्स्ट बात की गई है विभिन फैक्स की स्वाइल से ही related है जो आपका राजिस्थान के डिष्टि आप इस मैप में देखेंगे तो यह जो पूरा portion यलो वाला देख रहा है भारत में वह वाला पूरा भाग उसकी जो मृदा है वह alkaline है और इन मृदा में नाइट्रेट का concentration ज्यादा होता है और alkaline का मतलब क्या होता है कि pH वैल्यू साथ से बड़ी होती है इसकी अर्थात ब चना पिनट्स इत्यादी यह क्या होते है इनकी घेती करने से मृदा में nitrogen का इस तरह बड़ जाता है क्योंकि लैगूं कूल की जो पौधे होते हैं उनकी ज़नों में एक bacteria होता है rhizobium bacteria वो क्या करता है, naitrate से nitrogen को प्रथक करता है और बनाता है, sorry, जो atmospheric nitrogen है, उससे nitrate में उसको convert कर देता है और म्रदा में, soil में उसको store कर देता है, इससे होता क्या है? कि आपने देखा होगा, जो agriculture production होता है, उसमें खादें लगाई जाती है, तो उसमें N, P, K तीन चीजों का उसमें distribution किया जाता है N मितलब nitrogen, P मतलब phosphorus और K मतलब potassium तो इन तीनों की खाद लगाई जाती है, पौधों को दिये जाते हैं तो nitrogen बहुत ज़्यादा एहम होता है और हमारे भारत की म्रदा में बहुत कम nitrogen देखने को मिलती है mostly आप जो परवती म्रदा है, उसमें आपको nitrogen तो मिल सकती है लेकिन बाकी की जो म्रदा हैं उसमें बहुत ही या तो माइनूट होगी या फिर नहीं होगी तो इसी कारण से जब किसान को अपने खेत की औरवरा शक्ति को बढ़ाना होता है तो वो legume कुल के जो फसलें होती हैं उनका उत्पादन करता है इससे एक प्राकरतिक रूप से खाद हमारे खेतों को मिल जाती है जो हिमालेयन सोयल है उसमें आपको हुमस नहीं मिलेगा हुमस मतलब जीवाश्म तो यहाँ पर जीवाश्म उसमें ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं ये भी एक अनोखी बात है कि हिमालय परवत पर सबसे ज़्यादा वह सारे मोशली आपको देखने को मिलेंगे कि वह फॉरेस्ट कवर हैं वहाँ पर काफी सारे फॉरेस्ट रिजर्व्स हैं हिमालय परवत पर फिर भी जो हिमालयन सॉयल से उसमें हिूमस देखने को नहीं मिलता है नेक्स्ट है आपकी कले सॉयल इसकी सबसे ज़्यादा वाटर को रिटेंशन अरथात जल संग्रहन करने की छमता सबसे ज़्यादा होती है clay soil की clay soil रथा चिकनी मिट्टी इसलिए चिकनी मिट्टी के काफी सारे बरतन बनाया जाते हैं next point में बताया गया है जो हम उड़त की डाल खाते हैं crop of black gram उसका भी प्रियोग मर्दा की औरवरक्ष छमता है उसको बढ़ाने के लिए किया जाता है और इसके साथ इसको चारे के रूप में भी जो जानवर पालन किया जाता है जैसे गाय भैस बकरी इनको चारे के रूप में भी उनके पौदें को खिलाया जा सकता है तो यह चारे का भी काम करते हैं खाद का भी काम करते हैं भोजन का भी काम करते हैं नेक्स्ट पॉइंट में बात की जा रही है red soils की और ये बता रहे हैं कि जो प्राचीन, क्रिस्टलिन और मेटामॉर्फिक रॉक्स हैं उनके अपक्षेण के से ही red soil का निर्मार हुआ है mostly red soil का निर्मार इसी प्रकार से हुआ है red soil में आपको चुना नहीं मिलेगा magnesium, phosphate, nitrogen, humans ये सब चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलती है हाँ पोटास उसमें काफी ज़्यादा होती है red soil है तो iron oxide के कड़ इसमें ज़्यादा देखने को मिलेंगे ferric oxide ज़्यादा होगी next point में बताया गया है कि अलग-अलग कड़ों की जो व्यास है diameter है उसके बारे में बात की गई है जैसे चिकनी मिट्टी है तो चिकनी मिट्टी के जो clay हैं उसके जो कड़ होते हैं उनका अगर diameter अब देखेंगे तो वो 0 mm से भी छोटे हो जाएंगे इस बालू होती है fine sand उसकी जो diameter आपको देखने को मिलेगा 0.06 से 2 mm की मोटाई देखने को मिलती है अब next बात की जा रही है आपकी acidic और alkali soil की तो pH की जो normal value होती है हम पता है जल पीते हैं उसकी जो pH value होती है वो होती है 7 अगर 7 से कम value हो जाएगी तो कोई भी चीज जिसकी pH value 7 से कम है उसमें acidic behavior आजाएगा और अगर 7 से जादा हो जाएगा तो उसमें alkaline या basic behavior आजाएगा चारीय वन जाएगी इसी प्रकार से मृदा में भी होता है मृदा की अगर pH value 7 से ज़्यादा है तो वो थाजादा है और अगर pH value disbalans होती है तो उसके कराण जो production होता है agricultural production उस पे काफी प्रुभाव पड़ता है तो ऐसे में करना क्या होता है एक निश्चित pH value maintain करनी पड़ती है ज्यादा acidic हो गया तो उसमें कुछ मिलाए जाएगा जिससे उसकी pH value को 7 के नजदीक लाया जाएगा या 6 के आसपास maintain किया जाएगा अगर ज्यादा basic हो गई है तो उसको बापिस से 7 के करीब लेके आया जाएगा तो आपको अगर production करना है agricultural production तो pH of the soil range कहां से कहां तक vary करनी चाहिए pH value 6 से लेकर साड़े साथ तक अगर है तो वो बढ़िया है उसमें सर्वुत्तम फसल पैदा होगी लेकिन कहीं देखा जाता है कि जो soil है उसमें acidic quality आ गई अर्था 6 pH से pH value 6 से कम हो गई उसकी value तो वहां पर lime अर्था चूने को जमीन में डाला जाता है मृदा के साथ mix किया जाता है ताकि जो value है उसकी वो फिर से 6 या साथ के आसपास ला दी जाए और अगर कहीं कहीं ए भी देखने को मिलता है कि अगर मान लीजिए pH value साड़े साथ से भी ज्यादा हो गई उसमें चारिये गुण ज्यादा आ गए तो उसमें calcium sulphate मिलाया जाता है फॉर balancing the pH value of soil बहुत सारे सुष्क छेत्र हैं जहां पर आजकल एक problem देखने को मिलती है कि जो मृदा है वो उसमें नमक की मात्रा बढ़ती जाती है या कह सकते हैं कि लवडों की मात्रा बढ़ती जाती है और इससे जो पूर्वी राजिस्थान का भाग है हरयाना और पश्च्मी उत्तर प्रदेश का फाग आजकल बहुत ज्यादा प्रीडित है क्यों ऐसा होता क्यों है सबसे पहले भूमी पर प्रोडक्शन के लिए agriculture प्रोडक्शन के लिए काफी ज्यादा मात्रा में पानी से सिचाई कर दी जाती है जल का जमाव हो जाता है मृदा के उपर उसके के घर्मी का प्रोड़ा होता है तो जल वावास्परिक्रत्होता है और जल के वास्परिक्रत्हों और मिए जमाव ज्याता हो जने के कारण जल का झाला होती हैं capillary tubes उनके थुरू जो जल है वो जमीन में जाने लगता है लेकिन जब गर्मी उपर ज्यादा हो जाती है तो पानी एवापोरेट होता है और इसके कारण जो लेंड है उसके नमी भी धीरे धीरे एवापोरेट होने लगती है तो होता क्या है कि जो अंदर salt है कई सारे salt soils में मिलते हैं magnesium calcium यह सारे salts धीरे धीरे पानी के साथ वो भी उपर आने लगते हैं और इसके कारण surface की उपरी सतय पर आपके लवड का जमा हो जाता है salts वहाँ पर मतलब जम जाते हैं salts की एक मोटी परत वहाँ पर जम जाती है इससे रेह कलर जैसी भूमी का निर्मान होता है और इससे जो agriculture production होता है वो काफी घट जाता है भूमी बंजर होने लगती है नेक्स हम बात करते हैं tea अर्था चाय जो हमारा राष्ट्री अपेया है जिसे सब लोग पीते हैं तो चाय का जो उत्पादन है वो कई प्रकार की म्रदा में किया जाता है अगर देखा जाए best उत्पादन कहां पे होगा तो slightly थोड़ा सा acidic medium होना चाहिए है उसमें थोड़ा calcium भी वहां पे उपलब्द हो उस म्रदा में वहां पर चाय का उत्पादन सर्वश्रेष्ट होता है जो चाय की फसल है या चाय के पौधे हैं वो जल जमाओ को सह नहीं पा पानी कहीं पर भी होगा तो वह धीरे धीरे नीचे की और रिस्के चला जाएगा वहां पर जल का जमाओ नहीं हो सकता है next बात की जा रही है soil erosion and improvement अर्थात मुरदा चरण और मुरदा चरण से बचने के क्या हो पाए हैं किस तरही कैसे मुरदा के उत्पादक चमता को बढ़ा रहा हैं वो सारे काम किये जा रहे हैं विविन स्कीम्स क्या क्या हैं तो इस point में बताया गया है कि maximum soil erosion affected area भारत में कहां कहां हैं तो आप देख सकते हैं चंबल के जो आपको रिवाइंस मिलेंगे अर्थात बीहड जो चंबल के बीहड है वो सारा वो बंजर भूमी है और वहां पर soil erosion बहुत सबसे जादा हुआ है यमना नदी के द्वारा भी ऐसा आपको काफी बेरन लैंड मिलेगा जो पश्मी हिमाले श्रेणिया है अर्थात शिवालिक श्रेणिया उसका जो फुट हिल एरिया है जो उसका परवत्पदी चेत्र है वहां पर भी soil erosion काफी देखने को मिलता है छोटा नाक्पर प्लेटू में भी देखने को मिलता है क्यों वहां पर खनन एक्टिविटी हाटिया है अर्थात मालवा प्लेटू का हो छेत्र तो वहां पर भी बहुत ज्यादा soil erosion है ब्लैक स्वाइल जो है काली मिट्टी जो है महाराष्ट की उसमें भी सबसे ज्यादा soil erosion मिलता है इसी के साथ साथ हर्याना राजिस्थान और गुजरात और थोड़ा पोर्शन आप आपका थोड़ा सा एरेड रीजन आ जाएगा लेकिन जो अभी मैंने इस पहले रेह और कलर भूमी का निर्मान किस प्रकार से होता है लवणी करण म्रदा का किस प्रकार से हो रहा है उसका प्रभाव भी आपको जो वेस्टन यूपी है उसके कुछ जिलों में देखने को मि या और आपका यमना के नजदीक का जितना भी पोर्शन है वो सारी चीजें उसमें आती है मद्य प्रदेश की बात करें तो स्वाइल एरोजन सबसे ज़्यादा आपको चंबल की घाटी में देखने को मिलेगा क्योंकि वहां पर उसके जो चैनल है जो चंबल नदी के जल का बहाओ हुआ था उससे बहुत ही प्राचीन काल में कभी उस पूरे छेत्र में भैती होगी उसके करण इस मृदा का काफी ज़्यादा अपरदन हो गया और यह चंबल के रिवाइंस मन गए जिसको बीहड भी बोलते हैं हिंदी में यह कहां कहां विस्तारित है तो आपका मु जल के कारण जो सबसे पहले देखते हैं कि सबसे पहले मान लीजिए कि जमीन पर जब रेंड्रॉप होगा तो इस प्लैस एरोजन होगा और किस प्रकार से होगा यह डाग्राम है उपर से एक ड्रॉप फॉल होगी यह जब इधर साइड में आएगी तो उसके कारण कुछ हलके हलके से यहां पर जमीन पर गड्धे बनने चालू होगे और जब लगातार जल की वर्षा होती रहेगी तो धीरे धीरे यह जो आपके जो गड्धे हैं आपस में मिलने लगेंगे और एक नालिका बना लेंगे औ और जो म्रदा की उपरी परत है उसका वहां से इस्थानांतरन कर देंगे और जो शीट इरोजन है वह आपका पवन के द्वारा होता है विंड द्वारा इसका किया जाता है और जब इसकी नालिकाएं बन जाएंगी बहुत सारी पॉइंट्स को मिलने के बाद जब यह नालि वॉल्यूम और बढ़ जाएगा तो इनकी जो मोटाई है वो बढ़ने लगेगी यह कई सारी शाखाओं में विभक्त हो जाएंगी तो उसको बोलेंगे गुली इरोजन और भी जब वॉल्यूम मात्रा इसका बढ़ जाएगा तो उससे बन जाएगा आपका चैनल और जिस प पूरकार से भूमी का अपरधन करती जाती है और जब इससे भी विस्तृत हो जाता है तो वो बनते हैं रेवाइन्स अथात बीहड तो अगर आप बीहड की संचना देखेंगे तो कहीं इस तरीके की भूमी मिलेगी कहीं इस तरीके का फॉर्मेशन है तो जो जल का निकासी ह कभी इदर से निकलेगा कहीं इदर से निकलेगा तो कुल मिलाके जो चम्बल का बाहाओ था किसी टाइम में इस पूरे छेतर में रहा होगा इस नदी के जल के कारण ही इस छेतर की मृदा का अपरधन हुआ है इसलिए इसे चम्बल के बीहड कहते है वर्ल्ड वाइल एक और्गनाइशन है उसके द्वारा यह बताया गया है कि फसल होती है सोर्गम अगर उसको किसी जमीन में लगा दिया जाए तो उससे उस मृदा का स्वाइल इरोजन और भी ज्यादा बढ़ जाता है वहीं दूसरी एक फसल है क्लोवर इसको अगर आप प्लांटेशन कर द होते हैं उनको तो मौडिफाई कर दिया जाता है लेकिन सीट के मौडिफाई करने से क्रॉप प्रोडक्शन बढ़ जाता है लेकिन उससे अगर आप कहें कि स्वाइल की फर्टिलिटी पर कोई एफेक्ट प्रभाव पड़ेगा तो ऐसा कुछ नहीं होता है वह स्वाइल की पर कोई भी प्रभाव नहीं डालती ना अच्छा नहीं बुरा तो स्वाइल फर्टिलिटी को इंप्रूव करने के लिए क्या प्रयास किये जाने चाहिए क्रॉप रोटेशन अथा रोटेशन वाइस क्रॉप करने चाहिए एक क्रॉप कर ली उसके बाद दूसरी वाराइट क्रॉप करना चाहिए इससे स्वाइल फर्टिलिटी इंप्रूव होती है और अगर आप देखेंगे कि किसी म्रदा का सबसे उत्पादक भाग कौन सा है तो जो उसकी सबसे उपर की जो परत है वही सबसे प्रोड़क्टिव लेयर होती है और स्वाइल एरोजन में यही प्र सबस्क्राइब के प्रोड़क्टिव जो उप्री सतय है उसको नश्ट कर दिया जाता है अगर वनों में बात करें तो जो निर्वनी करण हो रहे हैं इक मेजर कौज है स्वाइल एरोजन का जब पेड़ काट दी जाते हैं तो पेड़ों की जड़ें समाप्थ हो जाती है पेड़ की जड़ मृदा को माधे रखती है इसके कारण जब वर्षा होती है या विंड फ्लो होता है तो मृदा इस्थानांत्रित नहीं हो पाती है वो अपनी जगे पर ही जमी रहती है अगर प्लांट्स काट दिये जाएंगे जो काटे जा भी रहे हैं और उनकी जड़े समा भी इस्थानांत्रण आसानी से किया जा सकता है स्वाइल कंजर्वेशन मेथड में आपकी टेरेस फार्मिंग भी आती है आपके घर की अपनी छत के ऊपर आप छोटी-छोटी क्यारियां बना लीजे उस पर थोड़ी-थोड़ी म्रदा में भी अगर आप कुछ भी प्रोड यूज कर सकते हैं और आपका घरेलू उत्पाद भी आप उसमें अपना घरेलू प्रयोग भी कर सकते हैं तो यह एक मैथड है स्वाइल कंजर्वेशन करने का अगर आप से पूछा जाए कि जो ट्रॉपिकल क्लाइमेट है क्या वह भी रिस्पॉंसिविल है स्वाइल नहीं हो रहा होता है ट्रोपिकल क्लाइमेट में बहुत ज्यादा आपको डायVERसिती देखने को मिलेगी विश्व की सबसे ज्याधा जय याव है मिलेगी तो इसका मतलब यह नहीं है कि स्वाइल इरोजन हो रहा है इस पेड़ की सफेद खाल को प्राचीन काल में स्क्रिप्टर्स लिखने के लिए कागज के रूप में इसका इस्तुमाल किया जाता था यह पेड़ लगवख 4500 मीटर की उचाई पर प्राप्त होता है नेक्स प्राइंट में बात की गई है कत्था की तो जो भी पान खाने वाले लोग हैं वो जानते होंगे कत्था उसमें प्रियोग होता है प्रत्ते एक जगे कहीं ना कहीं मिल जाएंगे नेक्स्ट बात की गई है हमारा जो ट्रॉपिकल अर्थात उठ्ण उठ्ण कटवन दिये सुष्क पर्णपाती जो वन है वह भारत में सबसे बहुत ही ज्यादा छेत्रफल में फैले हुए हैं और उठ्ण कटवन दिये आर्थ पर्णपाती वन सेकेंड लार्जेस्ट हैं अगर एरिया वाइस देखा जाए तो सबसे ज्यादा होंगे आपकी जो सुष्क पतज़डवन है वह आपको मिलेंगे उसके बाद आपको जो आपके मॉइस्ट अथा उषिंकटवन दिये आर्थ वाले पतज़डवन आपको सकेंड रैंक में मिलेंगे छेत्रफल के हिसाब से इसमें अगर प्रमुख व्रक्षों की बात की जाए तो इसमें आपक चीड पाइन और अन्य जो कौनी होते हैं अर्थात शंकू के शेफ में जो बनस्पतियां होती है वह यहां पर आपको देखने को मिलेंगी प्रकार से एक व्रक्ष होता है सिंकोना यह उस्ट्रक्टवन दिये आर्द सदावाहर बनों में पाई जाती है यह आपको प्रकार बिलता है क्योंकि वहां का मांसून वहां का जो जलवाई हो है वह अलग है उस नकटवन दिये सुष्क प्रकार की मिलेगी और इसके साथ साथ मांसून सीजन आएगा तो मौन्सून टाइप लेगी तो इस प्रकार से चत्रक्टव में आपको ट्रॉपिकल देखने को मिलेंगे नेक्स पॉइंट में बताया गया है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा करके एक व्रक्ष होता है इसको फ्लेम ऑप फॉरेस्ट जंगल की आग बोलते हैं इसमें यलो कलर के पुष्प आते हैं यह नाम जो ब्यूटिया मोनोस्पर्मा है यह इसका साइंटिफिक नेम है लोकल लेंग्वाइज में हम इसको धाक या पलाश के व्रक्ष भी कहते हैं और यूपी का इस्टेट फ्लॉवर है अक्षात राज्य पुष्प का दर्जा दिया गया है पलाश के पुष्प को तो वन से जो हमें संसाधन मिलते हैं वो मारे लिए बहुत ज्यादा मै जिनकी लकडी का प्रयोग हम आर्थिक आधार के लिए करते हैं उनसे हम फरनीचर बनाते हैं हिरन की दो प्रजातियां है और एक्स और चिरू तो जो और एक्स प्रजाती है उसने होट और अर्था उष्ण और जो सुष्क छेत्र हैं जैसे साओधी अरब उसमें आपने माउंटेंस हैं जिनकी हाइट बहुत जादा है वहां पर स्टैपीज और सेमी डेजर्ट एरिया में रहने के लिए अपने आपको अनुकूलित कर लिया है नेक्ट बात की जा रही है फर्म की तो फर्म एक ऐसा पौधा है जो जिसका कोई बीज नहीं होते हैं वह अपने पर आते हैं नहीं उसके कोई बीज होते हैं नेक्ट बात की जा रही है टीक व्रक्ष की तो आपको MP में देखने को मिलेगा यह सेंट्र इंडिया में अलगे पूड़ा भाग MP 36 गाड़ ओडिसा वहां पर पीक के व्रक्ष आपको सबसे जादा देखने को मिलेंगे देवद पर वेश् बेंगॉल में जो यह सुंदर बन है यहां पर इस सुंदर बन का नाम ही इस कारण से पढ़ा कि यहाँ पर रुक्ष को आद मिलेगहalsoं राप, यह निक्स बात की जारी है चानको दो ट्रीपुर्ण जबी प्रकार के मिलेगा जहां लुठार वर्शा बहुत कम हो रही है तो राजिस्थान में आपको यह मिलेगा अब बात करते हैं विभिन प्रकार के वनों की तो सबसे पहले ट्रॉपिकल मॉइस्ट डैसीड्यूस फॉरेस्ट अर्था उश्नकटवंदिया आर्द प्रणपाती वन यह कहां पर हमको मिलेंगे इसके लिए कितना रेंफॉल होना चाहिए तो रेंफॉल स प्रतिवर्ष यहां पर वर्षा होनी चाहिए और इन बनों को मांसूनी वन भी कहते हैं यह मोचली कहां मिलेंगे आपको जो वेस्टरन घाट है आपका यह वाला पॉर्षन यहां पर आपको देखने को मिलेगा ट्रॉपिकल मॉइस्ट डैसीज़ फॉरेस्ट और यह भी आ पर आपकी 200 सेंटीमेटर के आसपास वर्षा हो रही है तो वहां आपको डैसीज़ फॉरेस्ट देखने को नहीं मिलेगा वहां आपको ट्रॉपिकल मॉइस्ट फॉरेस्ट होंगे लेकिन पर्ण पाती नहीं होंगे तो कम वर्षा आपके पूर्वी स्लोप पे होती इस्टर और इसही के साथ साथ जो हमारा प्रैदीपी भारत है जो इसका नौर्थ एिस्ट वाला छेत्र वहां पर भी लुए लापको पूलेगा और जो भाभर और तराई वाला छेतर है वहां पर भी आपको यह बन देखने को मिलेगे अब बात करते हैं ट्रॉपिकल ड्राई यहां पर कितना होना चाहिए सतर से सो सेंटीमीटर के बीच में और यह मद्य भारत से लेके दक्षिनी भारत तक विस्तारित है नेक्ट बात की जा रही है अल्पाइन फॉरेस्ट की अल्पाइन फॉरेस्ट आपको हिमालयाज हिल्स पर आपको देखने को मिलेगा तो यह इसक इसका मैक्समम एडिया आपको देखने को मिलेगा अरणाचल प्रदेश आप चले जाएगे वहां पर आपको अल्पाइन फॉरेस्ट मिल जाएगा ट्रोपिकल एवर्ग्रीन फॉरेस्ट अर्था उष्णकटबंदी सदा वहारवन यहां पर 200 सेंटीमीटर वर्षा होगी औ और यहां पत्तजड का कोई मौसम नहीं आता है और आपको यहां पे रिम्न बहुत जादा है और यहां पर सथ शॉन पश्यमी ढाल जो वेस्टर्न घाट का है अथात इसको सहयादरी भी बोलते हैं तो सहयादरी मौंटेंस का पश्यमी ढाल पर आपको ट्रॉपिकल एवर ग्रीन फॉरेस्ट मिलेंगे इसी के साथ साथ आपको अनुमा निकोबार में भी यह फॉरेस्ट देखने को मिलेगा अब अगर महराष्ट की बात करते हैं तो महराष्ट में कहां मिलेगा अच्रा रतनागिरी रायगड देवगड विजयदुर्ग कुंडलिका रेव दंड मुंबारा दिवा श्रीवर्धन वैतरं मालवा इत्यादी अगर हम केरला की बात करते हैं तो विमनाद लेक कन्नूर लेक यहां पर आपको मिल जाएगा अगर हम तमिल नाडू की बात करें तो यहां पर पिछोवरम मुथूपेट रामनाड पुलिकट लेक काजूवेली जगह पर आपको यहां पर मैंगो पॉरिश मिलेंगे अब जाते हम वेश बैंगॉल में यहां पर सबसे बड़ा डेल्टा है विठ्ष है जिसका नाम है सुन्दरी है उसके कारण ही सुन्दरवन बसा उइसका । जो है सुंदर्वन उस सुंदरी व्रक्ष के कारण ही है जो स्वयम में एक मैंग्रोव वेजिटेशन है इसके साथ ही आपको ओडीसा कोस्ट पर आजाए तो ओडीसा कोस्ट में आपको भेतर करने का देवी धमरा चिलिकार इतनी जगह पर आपको मैंग्रोव फॉरेश्ट दे लीशा से ही बनाया जाता है तर्पेंटाइल और नॉन वोलाटाइल इरोजन अर्थात बहुत ही ज्यादा तीवर मात्रा में जहां अपरदन नहीं देखने को मिलता है वहां पर इस ऑप्योग किया जाता है जैसे अगर हम बात करें किस इंडुस्ट्री में इसका उप्योग किया जाता है तो यह लीशा आपके पाइन ट्री से निकलता है उत्राखांड मोश्ली आपकी हिमालय में मिलता है और इसके कारण कई लोग इस उत्पाद से संबंदित रोजगार में संलग्न हों तो एक एम्डॉयमेंट जनरेट होता है और इससे जो एकॉनमी है उत्राखन में उसकी एकॉनमी में भी व्रद्धी होती है अब हम देखेंगे वह क्या कारण है जिसके कारण क्लाइमेट अफेक्ट होता है तो सबसे पहले आपकी लोकेशन अर्थात वह किस लेटीटीट पर है जितना ही जो एक्क्वेटर के नजदीक होगा आपका अक्षांस या next बात करते हैं altitude की तो जितनी उचाई ज़्यादा होती जाएगी जैसे जैसे हमारी sea level से उचाई बढ़ती जाएगी temperature कम होता जाएगा surface पे आपको temperature ज़्यादा मिलेगा next बात की जारी है distance from sea समुद्र से दूरी जितनी ज़्यादा होगी उतनी ही ज़्यादा temperature देखने को मिलेगा जैसे अगर हम बात करें अपने Chennai और Kolkata की तो Chennai का जो आप अक्षांस है latitude है वो आप देखेंगे कि ये equator के ज़्यादा नजदीक है in comparison to Delhi लेकिन फिर भी जो average temperature देखा जाए Chennai और आपके नई दिल्ली का तो नई दिल्ली का average temperature जादा है उसका कारण क्या है कि Chennai एक coastal city है समुद्र के विल्कुल तट पे बसी हुई है वहीं अगर हम बात करते हैं अपने नई दिल्ली की तो नई दिल्ली एक स्थल भाग पर बसी हुई है समुद्र से इसकी दूरी काफी जादा है तो इसलिए इसका temperature जादा रहेगा रात के समय में जब अर्थ re-radiate करते है energy तो यहाँ पर जो जब अर्थ re-radiate करतेगी energy को तो यहाँ पर जो low pressure का center यहाँ पर create होगा उसको fill करने के लिए जो भी air आएगी वो आस्पार्क के भू भाग से ही आएगी अर्थात land से ही आएगी वहीं अगर हम चेन्नई की बात करें तो चेन्नई में जब रात को energy re-radiate हो जाएगी तो यहाँ पर समुद्र से पवन आएगी उनको समुद्री पवन कहते हैं और वो ठंडी होगी इसलिए यहाँ का temperature आपका कम मिलेगा नई दिल्ली के comparison में next बात करते हैं कि relief क्या उच्चा वच्च है अगर वो चट्टानी भाग होगा तो शीग्र गरम हो जाएगा और शीग्र ही ठंडा हो जाएगा re-radiate हो जाएगी energy तो रेगिस्तानी भाग होगा तो रेगिस्तान भी जल्दी गरम होता है जल्दी पिंडा हो जाता है तो यह चार factors हैं जिनके आधार पर जलवायू प्रभावित होती है तो प्राकृतिक आधार पर अगर देखा जाए कि कितने प्रकार की वनस्पती है तो सबसे पहले आपको मिलेगा ट्रॉपिकल एवर ग्रीन फॉरेस्ट अर्थात उष्ण कटवन दिये सदा वहार वन यहाँ पर जो वनस्पतिया होती है उनके पत्ते कभी जड़ते नहीं है काफी बड़े बड़े इनके पत्ते होते हैं सदा हरित रहते हैं दूसरे हैं आपके ट्रॉपिकल डैसी दूस फॉरेस्ट उष्ण कटवन दिये पर्ण पाती वन यह ऐसे वन है जो ग्रीश्म काल में या सीत काल में कभी न कभी इन में पत्तजण का मौसम आपको देखने को मिलेगा तीसरा है आपका थौर्णी वुषिस अर्थात कटीली जाडियां तो कटीली जाडियां आपको कहां मिलेगी जहां पर बहुत ज़्यादा गर्मी होगी भी अर्थात राजिस्थान वाला छेतर आप देखिएगा तो वहां पर सबसे ज़्याद आपको थौर्णी विश्च मिलेंगी नेस्ट है आपका माउंटेन वेजिटेशन तो माउंटेन्स का जो वेजिटेशन है वह प्लेंस अर्थात मैदानी भाग से बिलकूर रहते हैं यह सदैव आपको कोश्टल रेंज पर मिलेंगे तो सबसे पहले इसमें बताया गया है ट्रॉपिकल एवर ग्रीन फॉरेश्ट के वाले बारे में तो इसमें क्या है कि आपको बहुत ही ज्यादा रेंफॉल होगा इसमें लगवक 200 सेंटीमीटर के आसपास पत्जड नहीं होता तो अलग अलग समय पर पत्जड होते रहते हैं एक ऐसा मौसम नहीं आता है कि सभी व्रक्ष एक साथ अपने पत्तों को गिरा दें पुराने पत्ते गिरते रहते हैं नए पत्ते उसमें बनते रहते हैं उगते रहते हैं यह प्रोसेस तो नॉर्मल होग और कौन-कौन से छेतफल में मिलेगा अंडुमान निकोवार चले जाए और नौर्थ इस्ट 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 जो हमारे हैं वहां पर भी काफी ज्यादा रेनफॉर होता है इस जगह मिघाल है चेरापुंजी मौसन राम आपको पहले ही बताया है इसके साथ साथ जो मारा पश्चमी घाट का पश्चमी ढाल वहां पर भी आपको यह चीज देखने को मिलेगी नेक्ट बात की जा रही है ट्रॉपिकल डैसीडूस फॉरेस्ट की यह भारत के विशाल शेतफल में विस्तारित है इसको मौनसून फॉरेस्ट भी बोलते हैं जब मौनसून का सीजन आत इसकी डेनसिटी देखी जाए इन कमपैरेजन टू एवरग्रीन फॉरेस्ट तो एवरग्रीन फॉरेस्ट की जो डेनसिटी है व्रक्ष काफी ज़्यादा गनत्यों में देखने को मिलते हैं यहां पर जो धरा है जमीन है वहां तक सनलाइट पहुंसती भी नहीं है एवरग् व्रक्षों के मद्धे में एक होड मची रहती है कि हमको सनलाइट लेनी है हमको अपने रिसीब करनी है तो इसलिए यहां पर आपको 60-60 मीटर की उचाई तक के व्रक्ष भी देखने को मिलेंगे वहीं आप डैसिर्योस फोरेस्ट में आ जाएगे तो यहां पर इतनी ज्यादा देंसिटी नहीं होती है इसके प्रमुक जो एक्जाम्पिल्स हैं पेड़ों के तो साल टीक पीपल नीम सीशम इसाभी ट्रॉपिकल डैसिर्योस फोरेस्ट में आते हैं तो यह बेसिक डिफ्रेंस आपने दोनों में देखा अब हम बात करते हैं इरिगेशन अर्थात पानी भाग यां पर देखने को मिलेगा आसानी से उस चटान को तोड़के हम केनल स नहीं बना सकते क्योंकि कितना भी नीचाइब तो साथ इसालिए प्रमुक साहर की सब्सक्राइब होती हैं अर्थात उनमें सदैव जल देखने को नहीं मिलेगा बारहों महीं ने जब मॉन्सून का सीजन आएगा तभी उनमें पानी देखने को मिलता है पानी की उपलब्धता होती है इसी लिए कैनल्स भी नहीं मनाई जाती है कि आप भाया चालने तोड़के चैनल भी बनालो और पानी भी आपको हरवक्त मिले यहां तो इसी लिए बड़े टांक्स बना दिये जाते हैं तालाब बना दिये क्योंकि गर्मी के कारण पानी विपराइज होता है और उसके कारण मैंने आपको रेह और कलर भूमी के बारे में बताया किस प्रकार से लवड़ी भूमी बन जाती है तो उसके कारण भूमी की उर्वरा शक्ती भी कमजोर होती है और जब उर्वरा शक्ती कमजोर हो जाएगी तो आप कई सारे fertilizers उसमें प्रियोग करेंगे, कई सारे nutrients को अलग से आप डालके उन्हें देना चाहेंगे, nitrogen, phosphate, phosphorus, potassium, ये सारे चीज़ें आप उसमें provide करना चाहेंगे, तो भूमी की उर्वरा शक्ती को बचाए रखने के लिए, आपको micro irrigation का सारा लेना आवश्चक है, micro irrigation में क्या होता है, जल सीधे पौधे की जड़ों में जाएगा, और micro irrigation के कई प्रकार है, कई विविद प्रकार से micro irrigation की जाती है, उसको हम आगे देखेंगे, तो इसके कारण होता क्या है, जल की बरवादी नहीं होती है, वैसे भी जल बहुत सीमित मात्रा में है, peninsular इंडिया में, तो यहाँ पर limited water का efficient प्रियोग होता है, प्रती भूंद अधिक फसल इससे उत्पादित की जा सकती है, और इसके कारण कम से कम fertilizers का प्रियोग क्रशी में किया जाएगा, तो क्रशी इससे क्रशी का input cost है, वो आपकी कम हो जाएगी, profit बढ़ जाएगा, और अगर हम उत्तर के मैदानों की बात करें, तो वहाँ पर आप देखेंगे कि काफी ज़दा tube bells लगे हुए है, tube bell के द्वारा काफी सिचाई की जाती है, तो उससे ground water का दोहन जो किया जा रहा है, उसके कारण ground water की ये समस्या आ चुकी है, कि हमारा चेंड़ाई में ground water पूरी तरीके से समाप्त हो चुका है, चाहिए, और जो हमारे उत्तरी मेदान है, वहाँ पर आपको canals भी मिलेंगी, और mostly जो irrigation है वो tube bell के द्वारा की जाती हैं आपर, अब नीचे आपको एक table दी गई है, जिसमें अलग-अलग राज्य हैं, और tube bell irrigation किस तरीके से हो रही है, उनका net area कितना है, तो आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा tube bell irrigation देखने को मिलेगी, उसके बाद पंजाब में, फिर आपका हरयाना और बिहार, भारत में जो नहर प्रणाली है, उसकी प्रचलन सबसे पहले किस ने किया था, सबसे पहले उसको प्रपोजल किस ने दिया था, तो वो थे captain दिंसा जे दस्तूर, जिन्होंने सबसे पहले Garland Canal सिस्टम को प्रपोज किया, और नदी जोडो परियोजना की अगर बात करें, तो नदी जोडो परियोजना के बारे में सबसे पहले एक irrigation engineer थे, उनके द्वारा नदी जोडो परियोजना के प्रस्ताव रखा गया था, और उनके बाद एक Mr. K.L. Rao हुए, उन्होंने ये बताया कि किस प्रकार से नदियों को आपस में जोड़ना है, हलांकि ततकाल उस वक्त जो Water Resource Ministry थी, उसने इन दोनों ही प्रोजेक्ट को अस्विकार कर दिया था, रिवर इंटरलिंकिंग और गारलेंड कैनाल सिस्टम को, ब्रिटिश काल में एक British Irrigation Engineer थे, Sir Arthur Cotton, उन्होंने अपने पूरे जीवन काल में, British India में कहां पर कैनाल बनानी चाहिए, किस प्रकार से बनानी है, उसका सारा कुछ जो में प्लानिंग की थी, वो सारा काम Sir Arthur Cotton ने किया था, तो इस प्रकार से आप कह सकते हैं, कि he was the pioneer of irrigation works in South India also, Irrigation Project तीन प्रकार के होते हैं, एक है माइनर, दूसरा है मीडियम और तीसरा है मीजर, माइनर वो अलग कौन सा है, माइनर irrigation project में, जो area आता है, टूटल 2000 hectare तक का, कल्चरेवेल कमांड area इतना होना चाहिए, इतनी limit है, इससे अगर छोटा है, तो आपको minor irrigation project में आ जाएगा, इसमें जो भॉम जल है, और इसके साथा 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 सतही water है, कि जो सिचाई हो रही है, उसे medium irrigation project में रखते हैं, मेजर में जो 10,000 hectare के भूमी से बड़ी है, उसको अगर सिचाई करना है, तो उसको major irrigation project में रखते हैं, तो भारत में 62% irrigation potential है, minor irrigation projects के लिए, और अगर हम major irrigation project के अगर हम देखते हैं, तो 38% आपको इसका भाग देखने को मिलेगा, एक चंदन irrigation project था, वो basically बिहार का जो नौर्थ वेस्ट वाला पार्ट है, वहाँ पर त्रवेणी कैनाल बनाई गे थी सिचाई के लिए, उससे संबन्दित है, नेक्स्ट है आपकी इंद्रा गांधी कैनाल, यह आपकी हरी के बैराज से निकलती है, यह सतलोज और ब्यास रिवर के उपर बनी हुई है, पंजाब में फिरोजपूर डिश्टिक है, वहाँ पर, और इस इंद्रा गांधी कैनाल की जो लंबाई है, टोटल 649 किलो मीटर है, और यह कौन-कौन से डिश्टिक में आपको मिलेगी, यह मिलेगी आपको गंगा नगर, बीकान एर, जोदपूर, जैसलमेर डिश्टिक, तो इतने छेतरों में इंद्रा गांधी कैनाल के जरिये, यहाँ पर जल पहुंचता है, आप यह देख सकते हैं, इस वाले भाग में यह पूरा थार के रेगिस्तान में आता है, यहाँ पर रेगिस्तानी भाग ज़्यादा है, जल की उपलबदता बहुत कम है, तो ऐसे में इंद्रा गांधी कैनाल यहाँ के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है, अगर आपसे पूछा जाए कि इस इंद्रा गांधी कैनाल में जल कौन-कौन सी नदियों का आता है, तो सतलुज, ब्यास, रावी, इन तीनों ही नदियों का जल इसमें आता है, नेक्ट बात की जा रहे है कि ब्यास प्रोजेक्ट, तो ब्यास प्रोजेक्ट, पंजाब, हरयाना और राजिस्थान, इन तीनों का एक मिला जुला प्रोजेक्ट है, तीनों ही स्टेट इसमें भागीदार है, और इस प्रोजेक्ट में है क्या, कि एक पॉंग रिवर है, जिसके उपर एक बांध बनाया गया है, और वो बांध क्या करता है, इंद्रा गांधी कैनाल में, सर्दियों के समय, उसके में जल की उपलब्दिता लगातार बनी रहे, एक निश्चेत इस्तर का जल बना रहे, तो उसको मैंटेन करने के लिए इस डैम का निर्मार किया गया है, इस ब्यास प्रोजेक्ट का, बढ़ा कर और प्रतेक जल की बूंद का एफिशेंटली यूज करके, एग्रिकल्चर प्रोडक्शन को किस प्रकास से बढ़ाया जाए, वो इस प्रोग्राम में डिसाइड किया गया था, इस प्रोग्राम के कई और भी भाग्त है, जैसे कई सारे फील्ड चैनल्स है, फील्ड ड्रेन है, उनका निर्मार करना, वारावंदी इसको लागू करना, भूमी को संतली करन करना, उसको एक शेप में लेके आना, चकवंदी करना, और ये सुनिश्चित करना की एक निश्चित और सुनिवोजित प्रकार का क्रॉपिंग पैटर्न को किसानों के द्वारा उपयोग में लाया जाए तो ऐसे में सिचाई के लिए सारदा के ट्रिब्यूटरी रामगंगा गंडग इन नदियों को भी CADP प्रोग्राम में शामिल किया गया था नेक्स्ट आते हैं हम ड्रिप इरिगेशन में ड्रिप इरिगेशन क्या होता है इसको मैंने पहले ही होता है कि सीधे ड्रिप के द्वारा जो पानी है जो फसल उत्पादित की जा रही है खेतों में उसकी सीधे जड़ों में required amount of water पहुत जाता है जो wastage of water है वो नहीं होती है इसके कारण labor cost बसती है fertilizers अलग से use नहीं करने पड़ते तो वो cost आपकी बचती है जब जल का भराव नहीं होगा खेत में तो evaporation नहीं होगा इसके कारण जो ब्रदा की औरवरा शक्ती है वो बरकरार रहती है और जो फसल के पौधे हैं उनके मद्ध में अगर कोई घास application हमारे लिए काफी काफी जादा लावदायक है 2003 में मारे तकालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी बाचपई के द्वारा एक हरयाली स्कीम लाई गई जो एक watershed management project था इसे भारत के 2.32 लेक पंचायत में रन किया गया उसमें लागू किया गया और इस project में किया गया था कि हरय सब्सक्राइब से ही आप ले सकते हैं अर्खात आप हरयाली को बढ़ाईए विस्तित कीजिए वन रोपन कीजिए पौधा रोपन कीजिए तो इसमें लोगों को बढ़ावा दिया गया था कि हरयाली इसकीम से समद्धित है अब हम बात करते हैं मल्टि परपर्पस रिवर व यह जवलपुर से निकल रहे है यहां से और यहां से जाकर यह MP और MP के बाद महराश में प्रवेश करती है उसके बाद आपका गुजरात में आती है और यहां पर Gulf of Khanubad में वो अपना विसरजन कर देती है तो नर्मदा जो नदी है इसके उपर आप कौन सा डैम बना हुआ है सरदार सरोबर डैम इसकी उचाई कितनी है 138.68 मीटर फ्रॉम सी लेवल और यह गुजरात के नवगाम के निकट स्थित है यहां पर 1450 मेगावर्ट इलेक्रिसिटी जनरेशन होता है और इसके बेनिफिशरी स्टेट्स कौन कौन से है गुजरात और आपका MP महराश्टर और सरदार सरोबर डैम है उसकी लोकेशन आप देखिए यहां पर है सरदार सरोबर डैम तो इसमें कुछ MP का भाग भी आता है यह बॉर्डर आप देख रहे हैं यह इधर गुजरात है और इसके इधर साइड में आपका महराश्टर और इधर है आपका MP इसके निर्मार के प्र जल्मगन हो चुका था और नर्मदा नदी के उपर अगर देखे जाएं तो कई सारे इस पर आपको मुख्य बांध मिलेंगे बारगी ओंकारेश्वर इंद्रा सागर बांध यह कई सारे इस पर बांध है लगवक्त 30 के आसपास है अगर आपसे पूछा जाए कि बांध साग अपर ढारगी और यह से सौन नदी के उपर इस पर सीफिल जो तरदा शर्वर प्रोजेक्ट उसके निर्मार से जो लोग प्रभावित हुए जिनका गहर डूप गया जल्मकन हो गया तो उनसे जो प्रभावित है उन्होंने अपने अधिकारों की दो एक सूशल एक्टिवि उनका मानना है कि इस नदी के ऊपर काफी ज़्यादा बांध बने हुए हैं जिसके कारण नदी का जो बहाव है वो थम गया है और इसके कारण नदी में नदी धीरे-धीरे सूकती जा रही है तो इसलिए मेधा पाटे कर एक सोशल एक्टिविस्ट के रूप में जानी जाती है लेकिन इस डैम जो ये सरदा सरोवा डैम है इससे गुजरात का लगवक सत्रे दसमलब नौदो लाख हेक्टेयर भूमी को सिचाई की सुविधा मिलती है और इससे सबसे ज़्यादा किसी को होता है तो वह है गुजरात इससे उत्पादित होने वाली इलेक्रिसिटी का 57% आ इसके बाद हम बात करते हैं भाकरा नागल डैम की ये पंजाब हर्याना और राजिस्थान का एक जॉइंट वेंचर है और ये सतलुज नदी के उपर बनाए गया है और इसके जो ये दो नाम है भाकरा और नागल बेसिकली दो डैम यहाँ पर बनाए गया है जिसमें एक का नाम है भाकरा और दूसरा है नांगल दोनों ही सतलुज नदी के उपर है तो इसके द्वारा जो सिचाई की स्विधा मिलती है वह हिमाचल प्रदेश पंजाब हर्याना राजिस्थान इन सभी स्टेट को मिलती है अब हम नेक्ष्ट बात करते हैं कावेरी नदी के उपर जो कितना होना है तो इस चीज को लेकर हम इस पॉइंट में कवर करेंगे तो इस मुद्य को निप्टाने के लिए कावेरी वाटर डिस्प्यूट ट्रिबिनल बनाया गया है 2013 में जिसने या आदेश दिया कि 270 टीमसी अर्था थाउजन मिलियन क्यूबिक वाटर करनाटका को जा प्रकार से उन्होंने निर्धारत किया कि कावेरी का जो जल है उसको किस प्रकार से बाटना है वह CWDT के द्वारा बाटा गया है अगर हम बात करें भारत के सबसे पुराने हाइड्रो पावर प्लांट की तो वह है वेस्ट बेंगॉल के दाजलिंग डिस्टिक्ट में यहां पर आपका भारत का सबसे पुराना हाइड्रो पावर प्लांट है जिसे 1897 में बनाया गया था और इसके बाद बनाया गया था 1902 में कावेरी नदी के ऊपर शिव समुद्रम और यह करनाटक में स्थित है यहां यह कावेरी नदी का द्वारा बनाया गया एक दीप शि सुड़ में